रखते ही हमारे कारकम की शुरुवात ब्रिक्स बिजनेस फार्म से हो रही है सबसे पहले मैं राश्पदी रामा फोसा को उनके निमंत्रान और इस बैटक के आयोजन के लिए बहुत-बहुत धन्वाद देता हूँ ब्रिक्स बिजनेस काउंसिल को दस्वी वजगांड पर बहुत-बहुत बधाई और शुबकामनाई देता हूँ पिछले दस वर्षों में ब्रिक्स बिजनेस काउंसिल ने हमारे आर्थिक सहयोग को बढ़ाने में बहुत महत्मपूर्ण भूमी का निभाई है 2009 में जब ब्रिक्स की पहली समिट आविजित की गई थी तब विश्व एक बड़े आर्थिक संकर्चे बहार आ रहा था उस समय ब्रिक्स ब्रैश्विक अर्थववस्ता के लिए एक आशा की किरण के रुप में उभरा था वर्तमान समय में भी कोवीड महमारी तनावों और विवादों के बीच विश्व आर्थिक चुनतियों से जूज रहा है ऐसे समय में ब्रिक्स देशों के एक बार फिर महत्मपूर्ण भूमिका है फ्रेंट्स वैश्विक अर्थववस्ता में उथल पूथल के बावजूत भारत आज विश्व की फॉस्टेस ग्रोइंग मेजर एकॉनमी है जल्द ही भारत फाइव ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी बन जाएगा इस बात में कोई संदे नहीं कि आने वाले वर्षों में भारत विश्व का ग्रोथ एंजिन होगा यह इसलिए है क्योंकि भारत ने आपदा और मुश्किलों के समय को आर्थिक सुधार के अउसर में परिवर्तित किया पिछले कुछ वर्षों में हमने मिशन मोड में जो रिफाउम्स किये हैं उनसे भारत में इज अब बिजनेस में लगातार बड़ोत्री हुई है हमने कम्प्लाइंस बर्डन को कम किया है रेट टेप को हटा कर रेट कार्पेट विछा रहे हैं GST और Insolvency and Bankruptcy Code के लागू होने से Investor Conference बढ़ा है रक्षाव और अंतरिक्ष्य सक्षेत्र जिन को प्रतिबंदित माना जाता था आज प्राइवेट सेक्टर के लिए खोल दिये गए हैं हमने Public Service Delivery और Good Governance पर विशेश रुप से ध्यान के इंद्रित किया है टेक्नलोलोजी के इस्तमाल से भारत ने Financial Inclusion की और एक बड़ी छलांग लगाई है इसका सबसे अधिक लाप हमारी ग्राण में महिलाओं को मिला है आज एक लिक से भारत में करोडों लोकों को Direct Benefit Transfer किये जाते हैं अब तक 360 बिलियन डॉलर से भी अधिक ऐसे ट्रांसफर किये जा चुके हैं इससे सर्विस डिलिवरी में पारजर्स्तिता बढ़ी है और प्रस्टाचार और मेडल में कम हुए हैं प्रती गिगाबेट डाटा की कीमत में भारत सबसे कृफायती देशों में हैं आज भारत में स्ट्रीट वेंडर से लेकर बड़े-बड़े शॉपिंग मॉल्ट सक यूपी आई यान उनाइफाइड पेमेंट इंटरफरेस का इस्तिवाल किया जाता है आज वीश्टों के सबसे अधिक डिजिटल ट्रांजिक्शन वाला देश भारत है विए ही फ्रांस सिंगापूर जैसे देश इस प्लेट्फरम से के साथ जुड़े हैं ब्रिक्स देशों के साथ भी इस पर काम करने के लिए अनेक संभावना है भारत के इंफ्रासेक्टर में बड़े पैमाने पर हो रहे निवेश से देश का परिद्रश्य बदल रहा है इस वर्थ के बजेट में हमने इंफ्रासेक्टर के लिए लगभग 120 बिलियन डॉलर का प्रावधान रखा है इस निवेश के माध्यम से हम भविश के एक नए भारत की मजबुत नीव रख रहे हैं रेल, रोड, वाटरवे, एरवेज हर छेत्र में तेज गती से बड़लावा रहा है आज भारत में दस जार किलोमेटर प्रतिवर्ष के रफ्तार से नए हाईवे बन रहे हैं पिछले नव वर्ष में एरपोर्ट के संख्या दोगुनी हुई है निवेश और उत्वादन को बढ़ाने के लिए हमने प्रोड़क्शन निंक इंसेंटिव स्कीम्स लागु की है लॉजिक्सी कोग्स कम होने से भारत का मैनुप्रेक्टिर सेक्टर कॉम्पिटिटिव हो रहा है रिन्यूबल एनर्जी की खेतर में भारत वर्ल्ड लीडर में से एक है हम भारत को सोलार एनर्जी, विन एनर्जी, इलेक्टिव वेहिकल्स, ग्रीन हाइड्रोजन, ग्रीन अमोनिया जैसे खेतरों में ग्लोबल मैनुफेक्टिर हब बनाने के लिए सक्रिय रूप से कर्म उठा रहे हैं स्वाभाविक है कि इसे भारत में रिन्यूबल टेक्नोलोजी का एक बड़ा मार्केट बनेगा आज भारत में विश्व का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप इको सिस्टिम है भारत में इस समय सों से भी अधिक यूनिकों है आईटी, टलिकॉम, फिंटेक, एईए और सेमिकंट्रक्टर्स जैसे क्षेत्रों में हम मेक इन इंडिया, मेक फर द वर्ल्ड के वीजन को आगे बढ़ा रहे हैं इन सभी प्रयासों का सामाने जन के जीवन पर प्रत्यक्ष रूप से सकारात्पक प्रफाव पड़ा है पिछले नव वर्षों में लोगों के आए में लगभग तीन गना वृद्धी हुई है भारत के आर्थिक विकास में महिलाओं के शसक्त भागीदारी रही है आईटी से लेकर स्पेस तक बैंकिंग से लेकर हेल्थ केर तक महिलाओं पूरुसों के साथ कंदे से कंदा मिलाकर देश की प्रखति में योगदान दे रही है भारत के लोगों ने 2047 तक एक विक्सिद राष्ट बनाने का संकल्प लिया है प्रेंट्स मैं आप सभी को भारत की विकास यात्रा में साविज होने के लिए आमंतरित करता हूँ कोविट महमारी ने हमें रेजिलियन्ट और इंक्लूजिव सप्लाई चेंज के महत्प को सिखाया है इसके लिए आपसी विश्वास और पारदर्सिता बहुत ही महत्पूण है हम एक दुसरे की ताकतों को जोड़कर पूरे विश्व खास तोर पर ग्लोबल साउथ के कल्यान में महत्पपूण योगदान दे सकते है एक्सलेंसी मैं एक बार फिर ब्रिक्स बिजनेस जगत के लीडर्स को उनके योगदान के लिए बदाई देता हूँ इस मिटिंग के शांदार आयोजन के लिए मैं मेरे मित्र राश्पति रामा फोसा का भी आफार वेक्त करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ